नमस्कार दोस्तों, लखैपुर टीवी पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में आप जानेंगे कि बिच्छू काटने पर क्या करें। बिच्छू काटने पर कितना दर्द और पीड़ा होती है यह तो वही जानता है जिसे कभी बिच्छू ने काटा हो। उम्मीद है कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वो इसलिए कि यहाँ आपको उपयोगी जानकारी मिलती है स्वस्थ रहने, रोगों को दूर करने और घरेलू उपाय के बारे में। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि क्या करना चाहिए अगर बिच्छू काट ले। बिच्छू अगर पैर या हाथ में काटा है तो डंक वाली जगह से थोड़ा ऊपर पतली रस्सी से टाइट बांधना चाहिए। ऐसा करने से दर्द ऊपर की तरफ नहीं बढ़ता है। जहाँ पर बिच्छू काटता है वहाँ पर वो अपना डंक चुभा देता है। ये डंक छोटे कांटे की तरह होता है। अगर यह दिखता है तो इसे आप सुई से निकाल दीजिए। इसका डंक निकल जाने पर दर्द नहीं होगा, क्योंकि सारा जहर इस डंक में ही होता है। बिच्छू काटने पर असहनीय दर्द होता है। इसे तुरंत दूर करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है इंजेक्शन देना, जहां पर बिच्छू ने काटा है। जी हाँ दोस्तों, इस एलोपैथिक इंजेक्शन का नाम है जाइलोकेन। टू परसेंट या फाइव परसेंट कोई भी ले सकते हैं। एक नई डिस्पोजेबल सिरिंज लेकर इसे एक से दो मिलीलीटर खींचिए और जहां पर बिच्छू ने काटा है वहां पर चमड़ी उठाकर इंजेक्शन दे दीजिए। इंजेक्शन देते ही रोता हुआ व्यक्ति हंसने लगता है, तुरंत ही दर्द काफूर हो जाता है। यह इंजेक्शन अपने देश में हर जगह आसानी से मेडिकल शॉप पर मिल जाता है। इसे लेकर घर में रखना चाहिए, क्या पता कब किसी के काम आ जाए। ये एक तरह का लोकल एनेस्थीसिया का काम करता है, पर बिच्छू काटने पर वरदान है। बिच्छू काटने पर अगर खाने की दवा की बात की जाए तो इसके लिए एक होम्योपैथिक दवा बहुत ही कारगर है, जिसका नाम है साइलेशिया 200। इसे रोगी की ज़ुबान पर दो बूंद दीजिए, 10 मिनट के अंतराल पर सिर्फ तीन बार, यानी 10-10 मिनट पर रोगी की ज़ुबान पर तीन बार देना है। इस दवा को देने से बिच्छू का डंक खुद बाहर आ जाता है।
साथ ही साथ कील चुभने, कांटा लगने, सुई चुभने इत्यादि में भी यह दवा बहुत कारगर है। इसे घर में आधा औंस लेकर रखना चाहिए, बड़े ही काम की दवा है। किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से आप इसे ले सकते हैं। बिच्छू काटे स्थान को गर्म पानी में रखने या गर्म पानी में रुमाल भिगाकर सेकने से भी आराम मिलता है। तो दोस्तों, आज आपने जाना बिच्छू काटने पर घरेलू उपचार के बारे में। इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट से पूछिए। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ऐसी ही दूसरी काम की जानकारी, घरेलू उपाय, आयुर्वेदिक फार्मूले की अपडेट पाते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। खुश रहिए, हेल्दी रहिए, यही हमारी कामना है। Thanks for watching.